नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal पटेल और आज हम देखेंगे सेवन जनवरी गुरुवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। पेज वन पर हालांकि कुछ भी काम का नहीं, वही किसान कोरोना जारी है। उत्तर प्रदेश और Uttarakhand की राज्य सरकारों ने love Jihad के खिलाफ जो कानून बनाए हैं उन्हें सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया है। लेकिन ball by ball commentary not important, जब सुप्रीम कोर्ट का फाइनल जजमेंट आए तो हमने वो चीज़ तैयार करनी है। UPSC की mains एग्जाम में आप जो जवाब लिखते हैं, निबंध लिखते हैं, इंटरव्यू में जो जवाब आप बोलते हैं, तो हर जगह पर जो इवेल्युएटर है उसके दिमाग में एक फ़ोटो फ्रेम होती है कि एक आइडियल IAS या IPS या ग्रुप ए सर्विस का ऑफिसर कैसा होना चाहिए। और ऐसी ये जो आइडियल फ्रेम या जिसे हम कहें कि ऑफिसर लाइक क्वालिटी, उसमें एक क्वालिटी होती है dispassionate analysis based on facts. तथ्यों के आधार पर ऑफिसर निर्णय ले, भावुक होकर नहीं। तो ऐसे आज कुछ न्यूज़ हैं जो व्यक्ति भावुक होकर उस पर कुछ बोलना शुरू कर देते हैं। याद करो, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग वो काउ साइंस एग्ज़ाम लेने वाला है ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को। उसके लिए उन्होंने पचास पेज का स्टडी मटेरियल वेबसाइट पे अपलोड किया है। इंडियन एक्सप्रेस ने उसमें से कुछ चीज़ें निकाल कर दिखाई है कि कैसे उसमें सब लिखा गया है कि भारत की गाय उसका दूध ज़्यादा अच्छा होता है और ये जो विदेशी जर्सी गाय होती है उसका दूध कम अच्छा होता है। विदेशी जर्सी गाय बहुत ही आलसी होती है, उसे गंदगी में रहना पसंद है, उसमें कोई संवेदना नहीं होती। 1984 में भोपाल में जो गैस लीक हुई थी मिथाइल आइसोसाइनेट या ऐसी कोई चीज़ की, तो जिन लोगों के घरों पर गोबर लेपा गया था उनको उस गैस से कोई हानि नहीं हुई और बाकी सब लोग बीमार हो गए थे। भारत और रशिया के जो न्यूक्लियर प्लांट है वहाँ पर भी गोबर को लेपा जाता है ताकि रेडिएशन की असर बाहर नहीं फैले वगैरह वगैरह। अब ऐसा कुछ आए और इंटरव्यू में पूछा जाए कि ये सब पर आपका क्या सोचना है, तो कुछ लोग भावुक होकर या तो कि हाँ ये सब सही है, और कुछ लोग भावुक होकर कि नहीं नहीं ये तो बिल्कुल ही सही नहीं है और ऐसे ही सब धर्म और साइंस को मिक्सअप किया जा रहा है वगैरह वगैरह। तो असल में आपका आइडियल आंसर क्या होना चाहिए? मैंने आपको बताया ऑफिसर लाइक क्वालिटी क्या है, dispassionate analysis based on facts. तो इंटरव्यू में इन सब चीज़ों का जवाब ये हो सकता है कि जब तक कोई international peer reviewed journals, peer reviewed journals मतलब आप एक उसमें रिसर्च पेपर भेजो और वो लोग दूसरे चार पांच साइंटिस्ट को भेजेंगे, वो लोग बोले हाँ ये स्टडी सही है तभी उसको रिसर्च में पब्लिश किया जाएगा। तो ऐसे बड़े बड़े कुछ रिसर्च जर्नल हो जैसे Lancet, Taylor and Francis, Sage publication, उसमें जब तक ये बातें ऐसे नामांकित रिसर्च पेपर्स में, रिसर्च जर्नल में पब्लिश नहीं होती तब तक ये सब मानना थोड़ा मुश्किल है। तो ये हुई officer like quality dispassionate analysis कि हाँ ये सही हो सकता है, लेकिन कोई इंटरनेशनल जर्नल में ये बात साबित हो गया है तो कोई व्यक्ति एक स्वप्रकाशित किताब निकाल दे तो मानना थोड़ा मुश्किल। उसी तरह एक बार मैंने आपको आगे भी बताया था कि लोग ये द हिंदू में केरला मॉडल केरला मॉडल पढ़ के इतने भावुक हो जाते हैं कि अपने ही स्टेट को इंटरव्यू में जाके गालियाँ बकना शुरू करते हैं कि हमारा स्टेट बहुत बैकवर्ड है और केरला बहुत महान है। आज पहले ही पेज पर आप हेडिंग पाएंगे कि भारत के ज़्यादातर कोरोना हॉटस्पॉट में धीरे धीरे केस की संख्या कम हो रही है सिवाय के केरला। तो अगर केरला मॉडल इतना ही ज़ोरदार है तो भाई वहाँ पर केस कम क्यों नहीं हो रहे। सो अगेन I repeat, भावुक हुए बिना आपने तथ्यों के आधार पर जवाबों को लिखना है, इंटरव्यू में बोलना है। बाकी ये पेज वन पर एग्जाम के लिए तो कुछ काम का नहीं, पेज टू अनुसंधान में कुछ काम का नहीं, पेज थ्री फोर एंड फाइव में स्टेट स्पेसिफिक समाचार, लेकिन आज उसमें भी कुछ काम की चीज़ें नहीं आई। हालांकि ये गुजरात और उसका आणंद डिस्ट्रिक्ट जो मशहूर है अपनी वो अमूल डेयरी के लिए, वहाँ पर एक श्री रामकृष्ण सेवा मंडल की अलग अलग कॉलेज, उधर फार्मेसी में पंद्रह असिस्टेंट प्रोफेसर, तीन लैब टेक्नीशियन, दो अकाउंटेंट, उसी तरह उनके मैनेजमेंट और कंप्यूटर साइंस के कॉलेज में भी ऐसे असिस्टेंट प्रोफेसर और लैब असिस्टेंट की रिक्रूटमेंट है। अगर कोई अप्लाई करना चाहे so that is an opportunity. Page six राशि भविष्य कुछ नहीं, पेज सेवन विज्ञापन कुछ काम के नहीं, पेज एट, पेज एट में कॉलम में आज कुछ भी काम का नहीं। लेफ्ट साइड पर जो छोटे छोटे दो दो पैराग्राफ के कॉलम, कल वो अमेरिकन एम्बेसडर केनेथ जस्टर, उन्होंने भारत छोड़ने से पहले कुछ मुद्दों को गिनवाया था कि कैसे भारत रशिया से हथियार खरीद रहा है तो अमेरिका को पसंद नहीं, वही सब चीज़ों को रिपीट किया जा रहा है, लेकिन इसमें कुछ नया जानने लायक नहीं है। बीसीसीआई और वहाँ विराट कोहली ने किसी कंपनी में इन्वेस्ट किया जो बीसीसीआई को बैट बॉल वगैरह दे रही थी, उसकी कंट्रोवर्सी काम की नहीं। फिर मैंने पेज वन पर आपको बताया कि विदेशी जर्सी का वो अच्छी नहीं होती और भारत की देशी का वो अच्छी है वगैरह, उसकी सब यहाँ पर सार्केज्म व्यंग के रूप में उसके कुछ एमसीक्यू बना के दिए हैं, लेकिन ये कुछ काम का नहीं। पेज एट के बड़े कॉलम में एक है path to the next normal, उसमें कोरोना के बाद इकोनॉमिक रिवाइवल, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नया मुद्दा नहीं जो हमने ऑलरेडी इतने महीनों तक नहीं पढ़ा। दूसरा कॉलम है महिला सुरक्षा के बारे में, जहां पर बताया गया कि महाराष्ट्र राज्य सरकार ने एक शक्ति बिल और आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने एक दिशा बिल जारी किया। ये दो कानून में मुद्दे ऐसे हैं कि बलात्कार के केस में आरोपी को मृत्युदंड, डेथ पेनल्टी भी हो सकती है। और कॉलम में ऐसा आर्ग्यू किया है कि ऐसी स्ट्रिक्ट पनिशमेंट देने से असल में रेप केस की संख्या कम नहीं होती, उसका उन्होंने सब बार बार दोहराया कि does not remove the prejudice और वगैरह वगैरह। लेकिन ये पूरी चीज़ आप पढ़े तो उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं बताई जो हम पहले से नहीं जानते कि ये पुलिस असल में केस रजिस्टर नहीं करती और जो रेप विक्टिम होता है उसको कोर्ट के अंदर ज़्यादा शर्मिंदा किया जाता है वगैरह। फिर हम चले page nine. Page nine column में मैं आज आपको पाँच सौ दोवीं बार फाइव हंड्रेड एंड सेकंड टाइम बता रहा हूँ कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण, जब भी इंडियन एक्सप्रेस के पास लिखने के लिए कुछ नहीं होता और उनको कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं देता तो वो वही चीज़ पर वापस कॉलम लिख रहे हैं। आज भी एक और नया कॉलम लिखा गया, इसमें कुछ काम का नहीं भाई जो हम पहले से नहीं जानते, और जो जानने के लायक कुछ चीज़ होगी तो नया Economic Survey आने दो, एक बार में ख़त्म करें। पेज नाइन पर दूसरी एक कॉलम है Christophe Jaffrelot personal data protection bill के बारे में। मैंने आपको आगे भी बताया था कि जो बिल अभी ड्राफ्ट स्टेज में है या पास नहीं हुआ उस पर हमने बहुत ज़्यादा दिमाग खर्च करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो फाइनल बिल पास होके आएगा उसमें हो सकता है ये प्रोविज़न थोड़े बदल जाए तो UPSC एग्जामिनर अपनी आंसर की गलत नहीं हो जाए, इसलिए सावधानी रखता है, ड्राफ्ट चीज़ों से प्रश्न नहीं पूछता। हालांकि personal data privacy, data protection का क्या महत्व है, ऐसे कुछ मुद्दे अपने पास हाथ में रहने चाहिए mains और इंटरव्यू के लिए। हाँ, तो मुद्दा क्या है, आपका डिजिटल डेटा फेसबुक, गूगल, ये सब कंपनियों के लिए वो बहुत कीमती है, क्योंकि उसी की मदद से वो आपको टारगेटेड एडवर्टाइजमेंट दिखाते हैं। एक रिसर्च से पता चला कि भारतीय लोगों का पर्सनल डेटा 2025 में वन ट्रिलियन डॉलर वर्थ होगा, क्योंकि उस हिसाब से जितनी क्रेडिट कार्ड कंपनियां या ई कॉमर्स कंपनियां आपको जितना एडवर्टाइजमेंट और स्पामिंग करना चाहेंगी, वो सब भी ये लोग धीरे धीरे डेटा खरीद खरीद के, तो कुल मिलाकर एक ट्रिलियन डॉलर का अपना पर्सनल डेटा है। तो इन सब का रेगुलेशन बहुत ज़रूरी। पिछले साल ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और उसके बाद दिल्ली में जो दंगे हुए, पुलिस ने एक हज़ार से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार किया था यूजिंग फेशियल रिकॉग्निशन technology. मतलब CCTV footage में उधर किसी का फ़ोटो देखा हो और फिर उसको वो क्रॉस चेक करेंगे कि किसी driving licence, Aadhaar card, voter ID में उसी चेहरे के साथ मिलता जुलता कोई व्यक्ति दिखता है क्या, और ऐसी फेशियल रिकॉग्निशन technology की मदद से पता चले ये आदमी इन दंगों में शामिल था और उसको पकड़ लो। तो कुछ क्रिटिक्स का मानना है कि इसका भी दुरुपयोग हो सकता है कि सिर्फ आप कहीं पर खड़े थे और आपका चेहरा दिख जाए और आपको परेशान किया जाए, जो पूरा हिंदू मुस्लिम टाइप की चीज़ों में हमको आगे ले जाता है। Arogya Setu app, उसमें आपने कुछ एमसीक्यू पूछे जाते हैं, उसको टिक करो कि मैं विदेश गया था कि नहीं, मैं इधर गया था, और फिर आपकी वो जीपीएस technology, ब्लूटूथ technology से पता चले कि आप ऐसे किसी व्यक्ति के संपर्क में आए थे कि नहीं जिसको पहले कोरोना है। तो ऐसी ये जो contact tracing वाली Arogya Setu app, उसमें भी विशेषज्ञों को चिंता कि ये पूरा जो पर्सनल डेटा आपका और आपका लोकेशन स्पेसिफिक डेटा, उसका भी मिसयूज हो सकता है। खैर, इन सब के परिप्रेक्ष्य में ये Data Protection बिल 2019, उसमें सब डेटा प्राइवेसी को प्रोटेक्ट करने के प्रावधान है। एक Data Protection अथॉरिटी बनाने की बात है जो आपके पर्सनल डेटा की प्राइवेसी और कंपनियां या सरकार उसका दुरुपयोग ना करे उसके लिए काम देखेगी। हालांकि उसमें कोई सामान्य रूप से ऐसी जो स्टैट्यूटरी बॉडी बने तो एक आध उसमें जुडिशरी से मेंबर होता है, कोई रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज, कुछ टेक्निकल एक्सपर्ट होते हैं, लेकिन एक बिल में ऐसे कुछ प्रावधान नहीं है, ऐसा सब चिंता जताई गई है। So that is the data privacy and protection column by Christophe Jaffrelot. Page nine पर तीसरा कॉलम है इंडिया और इंग्लैंड के इकोनॉमिक रिलेशन के बारे में। लेकिन ये इन्होंने जो 400-500 वर्ड में जितना भी लिखा है उसमें घूम फिर के एक ही बात कर रहे हैं कि वो केन एनर्जी पर कैपिटल गेन्स टैक्स मांगा था इनकम टैक्स विभाग ने, और फिर उनकी जो पूरी कंट्रोवर्सी चलती रही वो तो हमने एक बार पढ़ लिया था, इसमें आगे और कुछ नया जानने लायक है नहीं। फिर हम चले पेज टेन, ट्वेंटी सिक्स जनवरी की रिपब्लिक डे परेड में मुख्य अतिथि यानी चीफ गेस्ट। 1966 में कोई चीफ गेस्ट नहीं था, उसका कारण कि उस वक्त अपने प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री का देहांत हो गया था और उसके सिर्फ एक दो हफ्ते में ही ये छब्बीस जनवरी की आयोजन करना था, तो किसी को भी चीफ गेस्ट का इनविटेशन नहीं दिया गया था। फिर कुछ बार ये होता है कि किसी को इनविटेशन तो देते हैं लेकिन फिर वो लास्ट मिनट पे कि मैं नहीं आ पाऊँगा और फिर किसी और को हमने लाना पड़ता है। जैसे 2013 में ओमान के सुल्तान आने वाले थे लेकिन फिर वो नहीं आए, तो भूटान के राजा को हमने चीफ गेस्ट बनाया था। भाई इस टाइप की जो कौन बनेगा करोड़पति टाइप की न्यूज़ है जनरल नॉलेज के लिए, वो अपनी एग्ज़ाम के लिए काम की नहीं। इवन नॉन IES एग्ज़ाम में भी धीरे धीरे अब स्तर बेहतर हो रहा है प्रश्नों का। So don't waste time in KBC general knowledge like this. Polity में एक समाचार, आर्टिकल 370 रिमूव होने के बाद आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर के विभाजन हुआ। एक तरफ है जम्मू कश्मीर की यूनियन टेरिटरी विथ लेजिस्लेचर जहाँ विधानसभा होगी, और दूसरी तरफ है Ladakh union territory without legislature, वहाँ पर विधानसभा नहीं होगी, ऐसा केंद्र शासित प्रदेश। अब लद्दाख के कुछ लोगों ने होम मिनिस्ट्री में जाके फरियाद की कि हमारे संस्कृति, भाषा, ये सब का रक्षण होना चाहिए। तो केंद्र सरकार ने एक समिति बनाई है, G Kishan Reddy panel for preservation of Ladakh land, culture, language, और वो ये भी समीक्षा करेंगे कि क्या लद्दाख को संविधान की छठी अनुसूची, वो सिक्स शेड्यूल एरिया, फिफ्थ और सिक्स शेड्यूल एरिया क्या चीज़ें हैं, वहाँ पर शेड्यूल टाइप के अधिकारों की रक्षा करने के लिए क्या प्रावधान होते हैं वगैरह, वो आप लक्ष्मीकांत की किताब से देख लेना। हाँ, तो ये सब होना चाहिए कि नहीं लद्दाख में, उसके लिए जी किशन रेड्डी पैनल। जी किशन रेड्डी कौन है? वो होम मिनिस्ट्री के मिनिस्टर ऑफ स्टेट, केंद्र सरकार के राज्य कक्षा के मंत्री। इसके अलावा पेज टेन पर और कुछ काम का नहीं, वो बी एस येदियुरप्पा के खिलाफ कुछ केस चल रहे हैं, उसका हाईकोर्ट में क्या जजमेंट आया, फिर वही किसान कोरोना टाइप की चीज़ें। भूतपूर्व प्रेसिडेंट प्रणब मुखर्जी ने जो किताब लिखी थी प्रेसिडेंशियल ईयर्स, उसमें से सिलेक्टेड पैसेज निकाल निकाल कर ये इंडियन एक्सप्रेस लिख रहा है कि कैसे उन्होंने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अपनी ये जो प्रधानमंत्री का पद उन्होंने जीता है, जबकि मनमोहन सिंह को वो मिला था, उन्होंने जीता नहीं था, वगैरह वगैरह। ये सब मित्रों कुछ काम का नहीं, छोड़ो इसे। फिर हम चले पेज इलेवन, एक्सप्लेन सीरीज़। कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था वो रिजर्वेशन और उसमें अनरिजर्व्ड कैटेगरी या जनरल कैटेगरी, तो अगर कोई ओबीसी या शेड्यूल कास्ट या एसटी कैंडिडेट भी है तो वो भी अगर मेरिट में आते हैं तो उसको अनरिजर्व में गिन लिया जाता है। वो जो पूरा मैटर था और उत्तर प्रदेश की एक भर्ती में वो सब काम नहीं हुआ था, तो Saurabh Yadav case supreme court ने कहा कि नहीं अनरिजर्व कैटेगरी, तो उसमें ये जो रिजर्व कैटेगरी के लोग वो भी आ सकते हैं, और ये जो जनरल कैटेगरी उसका मतलब ये नहीं कि ये सिर्फ अपर कास्ट ब्राह्मण क्षत्रिय के लिए ही जनरल कैटेगरी का कोटा है। तो उसी पर उन्होंने पूरी एक्सप्लेन सीरीज़ बनाई है, how horizontal and vertical quotas work. वो तो भाई हम पढ़ ही चुके हैं, इसको वापस इधर लिखने का क्या मतलब है। दूसरा मुद्दा है ड्राफ्ट साइंस टेक्नोलॉजी पॉलिसी, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, ड्राफ्ट स्टेज पे पॉलिसी हो तो हमने बहुत लेफ्ट राइट करने की ज़रूरत नहीं। मित्रों कोई भी पॉलिसी हो, हमको कुछ भी नहीं पता हो तो क्या mains में उसका जवाब लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं, क्योंकि हर एक पॉलिसी में घूम फिर के कुछ चार पांच मुद्दे ही होते हैं। पहला मुद्दा होता है कि उस क्षेत्र के उद्योगों को टैक्स में मदद करेंगे, सब्सिडी में मदद करेंगे, उनको कुछ ज़मीन दिलवाएंगे स्पेशल, उनके लिए कुछ जोन, पार्क, क्लस्टर ये सब बनवाए जाएंगे। उसके लिए जो मैन पावर चाहिए तो स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम, कौशल विकास का काम करेंगे। उस क्षेत्र के आसपास हम इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करेंगे, बिजली, पानी, गटर, इंटरनेट कनेक्टिविटी, और फिर और ज़्यादा अवेयरनेस जनरेशन, इंडस्ट्री और एकेडेमिया उद्योग और उच्च शिक्षा के यूनिवर्सिटी कॉलेज वगैरह संस्थान के बीच मेलजोल बढ़ाएंगे, इंटरनेशनल कोऑपरेशन करेंगे। तो यही सब चिकनी चुपड़ी बातें हर जगह होती हैं, चाहे वो पॉलिसी फॉर इलेक्ट्रॉनिक्स हो, पॉलिसी फॉर सॉफ्टवेयर हो या पॉलिसी फॉर साइंस टेक्नोलॉजी हो। हाँ, उसमें कुछ नए दो चार मुद्दे हो सकते हैं, जैसे ये साइंस टेक्नोलॉजी की नई पॉलिसी जो ड्राफ्ट स्टेज में है उसमें बोला गया कि भारत सरकार ही अलग अलग जर्नल्स का सब्सक्रिप्शन खरीदेंगी और हर आदमी उसको फ्री में देख पाए, और फिर वो इंक्लूजन और इक्विटी के नाम पर कि अगर समलैंगिक कपल भी है तो उसमें दोनों की एक ही जगह पोस्टिंग हो सके, मैरिड कपल की वगैरह चीज़ें। और भारत के अंदर साइंस टेक्नोलॉजी पर जो रिसर्च डेवलपमेंट होता है तो पूरे जीडीपी का लेस देन वन परसेंट स्पेंड हो रहा है, उसको बढ़ाने की ज़रूरत वगैरह वगैरह। तो असल में पॉलिसी पास होने, बाकी ये बोल बच्चन तो भाई बिना पढ़े भी आदमी कर सकता है। और अगर आप बिना पढ़े ये बोल बच्चन नहीं कर सकते, उसका मतलब कि आप ये Current Affairs पीडीएफ पर इतने ज़्यादा निर्भर हो गए हैं कि आपकी खुद की ऐसी self initiative, self thought process है ही नहीं कि आप खुद से, मुझे जब तक बुलेट पॉइंट में न दिया जाए मैं अपने दिमाग से एक भी जवाब नहीं लिख सकता। भाई ऐसी मानसिकता से अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो सक्सेस डिफ़िकल्ट। mains परीक्षा, निबंध के अंदर, एथिक्स के पेपर में कई सारी ऐसी चीज़ होगी जहां आपके पास कंटेंट नहीं है, आपने बोल बच्चन करना है। तो जो आदमी न्यूज़पेपर पढ़ के जाता है उसके पास ये स्किल बेहतर होती है, इसलिए रोज़ न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत रखिए। पेज इलेवन, तीसरी एक्सप्लेन सीरीज़ है इंटरनेशनल रिलेशन के बारे में। 2017 में सऊदी अरब और उसके दूसरे मित्र राष्ट्रों ने Qatar के साथ कूटनीतिक रिश्ते, डिप्लोमेटिक रिलेशन बंद कर दिए थे कि हम उधर जो भी अपना एम्बेसडर है कि वहाँ से हम हमारी एम्बेसी बंद कर देंगे, आपका एम्बेसडर वापस ले जाओ वगैरह। उसका क्या कारण था? सऊदी ने Qatar के साथ रिश्ते ख़त्म इसलिए कर दिए थे क्योंकि सऊदी का आरोप है ये Qatar देश की सरकार आतंकवादियों को, एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप को सपोर्ट करती है। दूसरा, Qatar ईरान के साथ बहुत मिलता जुलता है और सऊदी जहाँ पर ये सुन्नी और ईरान जहाँ पर शिया, तो आपस में उनकी वो धार्मिक कारणों से भी थोड़ी टकराव रहती है, भारत पाकिस्तान जैसा सब है। मैं इसे ऐसे याद रखता हूँ, सऊदी की स्पेलिंग में क्या आता है, S A U D I, तो यू है तो मतलब सुन्नी, तो फिर अगर वो सुन्नी है तो ईरान वो सामने क्या होगा, उसमें आई शुरू में आता है तो शिया, एस एच आई. तो ये अलग अलग धर्म समूह और उनके चलते भी थोड़े टकराव रहते हैं। और उसको और आगे खींचे तो ईरान को क्योंकि रशिया सपोर्ट करता है तो इस तरफ सऊदी को अमेरिका सपोर्ट करता है, तो फिर और टकराव बढ़ते रहते हैं। हालांकि 2021 में वापस से सऊदी और उसके मित्र राष्ट्रों ने तय किया कि हम Qatar के साथ अपने रिश्ते वापस से बेहतर करेंगे, लेकिन कुछ शर्तें रखी गई है, जैसे वो Qatar ने अपना अल जजीरा न्यूज़ चैनल बंद करवाना होगा और उन्होंने ईरान के साथ जो दोस्ती है उसको थोड़ी कम करनी होगी वगैरह। ये जो इंटरनेशनल रिलेशन के कॉलम और एक्सप्लेन सीरीज़ लिखी जाती है उसमें वो कई बार वर्ड को चेंज कर देते हैं, मतलब कि कुछ सेंटेंस में वो देश का नाम लिखते हैं और कुछ सेंटेंस में देश की कैपिटल का नाम लिखते हैं। जैसे कुछ बार ये लिखा जाए कि भारत और अमेरिका ने रिश्तों को बेहतर करने की ज़रूरत, फिर दूसरी लाइन में ऐसा लिखे कि न्यू दिल्ली ने अमेरिका के साथ रिश्ते को बेहतर करने की ज़रूरत। मतलब जो देश का कैपिटल है उसको वो एक एक्टर के स्वरूप में बनाकर स्टेटमेंट कुछ लिखते हैं थोड़े थोड़े। तो कुछ जगह वो लिखेंगे कि ईरान ने ऐसा करना है, कुछ जगह लिखेंगे तेहरान पे ऐसा प्रेशर है, कुछ जगह लिखेंगे Qatar ने ऐसा करना है, फिर लिखेंगे दोहा ने ऐसा करना है। तो कौन सा देश और कोई इसका क्या कैपिटल है, एक बार आप क्लैरिटी से वो तैयार करें तो फिर ऐसे कॉलम पढ़ना बहुत आसान हो जाता है। खैर अपना मेंस पेपर टू, वहाँ पर एक मुद्दा है इश्यूज अफेक्टिंग इंडियन इंटरेस्ट। तो ये सब आपस में लड़ेंगे या वापस दोस्त बन जाएंगे, उससे भारत को क्या असर, उतना ही एंगल हमने तैयार करना है। मित्रों, एक फेमस सिंगर हिमेश रेशमिया, जो बहुत सारे रियलिटी शो में सिंगिंग कंपटीशन में जज बन के आते हैं, उनका एक फेमस डायलॉग है कि मुझे तेरे घर में रोटी चाहिए। वो मतलब क्या दिखाना चाहते हैं, वो जो भी कंटेस्टेंट है उसको हिमेश रेशमिया ये कहना चाहते हैं कि बहुत क्लासिकल म्यूजिक में घुस मत जाओ, ऐसी तैयारी करो कि तुमको बॉलीवुड प्लेबैक सिंगर का काम मिले, तुम्हारे घर में रोटी चाहिए मुझे। मेरा भी कुछ ऐसा ही मानना है कि अपने को इंटरनेशनल रिलेशन जो तैयार करने हैं तो बस उतने तैयार करने हैं जितना परीक्षा में पास होने के लिए काम का है। कुछ लोग पर्टिकुलरली वो इंडियन फॉरेन सर्विस को फर्स्ट प्रेफरेंस देने वाले, वो ऐसे मुद्दे देखकर मतलब इतने पागल हो जाते हैं, इतने उसमें घुस जाते हैं पूरा दिन, भाई इसकी क्या यूटिलिटी है, दो दो लाइन में ये सब तैयार करो। भारत को क्या असर, तो थोड़े दिन पहले याद करो सी राजा मोहन ने मिडल ईस्ट डिप्लोमेसी के बारे में उतने मुद्दे तैयार करे, इधर उधर बोल बच्चन टू फिफ्टी वर्ड्स हो गए, थोड़ा पढ़ो आगे बढ़ो। फिर हम चले पेज ट्वेल्व। पेज ट्वेल्व इंटरनेशनल समाचार में आज कुछ भी काम का नहीं है। वीमेन सेफ्टी, वीमेन एम्पावरमेंट की बात करें, ईरान के अंदर महिलाओं का यौन उत्पीड़न, सेक्सुअल हैरेसमेंट, उसके बारे में कानून बन रहा है, लेकिन उसके स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं दिए तो कुछ जानने में कि उसमें ऐसे प्रावधान है और भारत को भी ये उसमें सबक लेना चाहिए, ऐसा कोई जवाब हम बनाते लेकिन कुछ है नहीं। जर्मनी की सरकार कुछ ऐसा कानून ला रही है कि लिस्टेड कंपनियां, मतलब ऐसी कंपनियां जिनके शेयर्स शेयर बाजार के किसी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हैं, उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में कुछ महिलाएं होनी चाहिए। तो ऐसा तो भारत के कंपनी एक्ट में भी प्रावधान है ही, तो वो कुछ नया नहीं कर रहे कि हम उसमें से सीख ले, तो मतलब ये दोनों ही समाचार अपने लिए काम के नहीं बनते। नॉर्थ कोरिया के लीडर किम जोंग उन, उन्होंने कहा है कि 2016 से जो हमने पंचवर्षीय योजना बनाई थी वो फेल हो गई है, लेकिन ये भी कुछ काम का नहीं। बाकी तो अमेरिका में क्या चल रहा है, इंग्लैंड में क्या चल रहा है, लेकिन वही सब ट्रम्प बिडेन और म्यूटेटेड वायरस और जूलियन असांज की जेम्स बॉन्ड खबरें काम की नहीं। पेज थर्टीन पे चलें। पेज थर्टीन Economy एग्जाम के लिए कुछ काम का नहीं। Department of telecom four G spectrum का ऑक्शन करने वाला है सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, अठारह सौ, इक्कीस सौ, तेईस सौ और पच्चीस सौ मेगा हर्ट्ज़ के अंदर। तो उसकी साइंस टेक्नोलॉजी वाली एंगल आपको पता होनी चाहिए। और जो छोटे मोटे इश्यूज लाइक सरकार को इसमें से इतने करोड़ की आमदनी होने की अपेक्षा है, लेकिन वो इधर से हमने नहीं तैयार करना। अभी थोड़े दिन में जो Budget आएगा उसके अंदर वापस से Budget स्पीच में ये सब लिखा ही होगा, तो एक बार उधर ही देख लेंगे, ये इधर बॉल बाय बॉल कमेंट्री का कोई फ़ायदा नहीं। उसी तरह ये एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू चीज़ क्या है, वो एक बार में दो लाइन का मैटर है, ख़त्म करो, हर बार उसकी एक्सप्लेन सीरीज़ पढ़ने मत बैठो। इंश्योरेंस सेक्टर का रेगुलेटर है insurance regulatory and development authority of India I R D A I. वो काफ़ी टाइम से एक चीज़ कर रहे हैं जिसको हम कहते हैं स्टैंडर्ड इंश्योरेंस पॉलिसी। मुद्दा ये है, सपोज एक ज़माने में आपने आईफोन ख़रीदना हो तो उसमें मॉडल पसंद करने की कोई चिंता ही नहीं थी, सिर्फ एक ही चीज़ होती, मान लो कि आईफोन थ्री है, आईफोन फोर है, आईफोन फाइव है, और बस एक ही तो काम हो गया, ग्राहक को कोई टेंशन नहीं, ठीक है ये इसका इतना प्राइस है और सामने दूसरे मॉडल का ये प्राइस है। लेकिन अब आप पाते हैं कि आईफोन के पच्चीस हज़ार के the small pro and big pro and this that चलता है। ऐसी प्रॉब्लम इंश्योरेंस पॉलिसी में भी आती है कि अलग अलग कंपनियां इतने सारे प्रोडक्ट लॉन्च कर देती है कि आपको कंपेयर करना मुश्किल हो जाता है। कोई ये कहे कि छः हज़ार का प्रीमियम पर एक करोड़ का आपको बीमा देंगे और फिर दूसरा बोले पाँच हज़ार के प्रीमियम पर आपको पचहत्तर लाख का करेंगे, तो फिर वो सब क्या एक्सेल फाइल बना के ग्राहक कंपेयर करना बैठे कौन सा ऑप्टिमल है या कुछ। तो ज़रूरत ये होती है कि कोई स्टैंडर्ड टेम्पलेट होने चाहिए कि ठीक है ये एक मोबाइल फ़ोन, उसमें दो कैमरा है, इसमें तीन कैमरा, इसमें इतना माइक्रो प्रोसेसर, उसमें उतना माइक्रो प्रोसेसर, तो ग्राहक आसानी से कंपेयर कर सके। इसलिए IRDAI ने सभी इंश्योरेंस कंपनी पर धीरे धीरे वो ऐसे नियम बनाते हैं कि आपको जितने प्रोडक्ट लॉन्च करने करो, लेकिन कम से कम एक स्टैंडर्ड इंश्योरेंस प्रोडक्ट होना चाहिए कि जैसे standard health insurance policy, standard life insurance policy, कि उसमें कुछ बात होगी पाँच लाख रुपए का कवर, पंद्रह सौ रुपये प्रीमियम, तो हर कंपनी की पॉलिसी में वो सेम टू सेम ही होगा। तो ऐसी परिस्थिति में कंपैरिजन आसान हो जाए, क्योंकि आप फिर उतना ही देखेंगे कि कौन सी कंपनी क्लेम जल्दी रिजेक्ट करती है या कौन सी कंपनी का प्रीमियम दूसरों से थोड़ा किफ़ायती है। तो बस ऐसी ही स्टैंडर्ड जनरल इंश्योरेंस पॉलिसी में भारत गृह रक्षा, यानी आपके घर में ये कुछ आग लग जाए, भूकंप आ जाए, उन सबसे रक्षा के लिए ये, और उसमें कि दस लाख रुपए तक का कवर चाहिए तो उसका प्रीमियम इतना ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा नहीं, तो उस हिसाब से जो सस्ते में आपको दे रहा हो आप उससे खरीदे, या जिसका रिजेक्शन रेट कम हो ऐसी कंपनी से खरीद लो वगैरह आप तय कर सकते हैं। यानी ये एक दो लाइन में ही तैयार करना है। इस पे भी आप पाएंगे कि बहुत सारे लोग घुस घुस के बहुत डिटेल में इसके टेक्निकल फीचर्स की चर्चा करते हैं, अपने लिए कुछ काम का नहीं। ये सूक्ष्म उद्यम सुरक्षा, लघु उद्यम सुरक्षा, वो भी ऐसी एमएसएमई इंडस्ट्री में फैक्ट्री का आपने फायर इंश्योरेंस और अर्थक्वेक वगैरह का इंश्योरेंस करना है तो ऐसी स्टैंडर्ड पॉलिसी वो लेके आ रहे हैं। तो एक लाइन में क्या तय करना है कि ये स्टैंडर्ड पॉलिसी मतलब हर एक कंपनियों ने ये लॉन्च करनी होगी और उसमें कुछ सेलियंट फीचर जिससे कंपैरिजन आसान हो जाए। बात खत्म, आगे बढ़ो। उसी तरह SEBI, SEBI बहुत सारे टेक्निकल डिस्कशन पेपर रिलीज़ करता रहता है कि इसमें ये होना चाहिए वो, लेकिन ऐसे टेक्निकल नियम हमारे लिए एग्जाम में काम के नहीं, छोड़ो। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज ने तीन चीन कंपनियों के शेयर डीलिस्ट कर दिए, काम का नहीं। नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, उसके प्रोजेक्ट की फाइनेंस मिनिस्टर ने समीक्षा की। भाई नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन क्या है वो एक बार में टॉपिक ख़त्म करो, हर बार चर्चा में आए तो कुछ काम का नहीं। तो बस ऐसी सब इधर उधर की बातें Economy में जो एग्जाम के लिए असल में काम की नहीं, ट्रांजिशनल थिंग्स एक बार आपने तैयार कर ली फिर रोज़ की कमेंट्री उसमें नहीं देखनी। पेज फोर्टीन स्पोर्ट्स, अगर चेस आपकी हॉबी है तो यहाँ बताया गया है कि कैसे अब कोरोना के चलते ऑनलाइन चेस टूर्नामेंट होते हैं तो उसके सब नियम क्या होते हैं ताकि कोई खिलाड़ी चीटिंग नहीं करे, उसकी सब बातें की। फिर एक शब्द नया देखने को मिलता है हाइब्रिड चेस। हाइब्रिड चेस मतलब चेस ऑनलाइन ही होगा लेकिन उसमें एक खिलाड़ी वो फिजिकल बोर्ड पे अपने चेस पॉन मूव करेगा और सामने कैमरा की मदद से दूसरा खिलाड़ी उसका ऑनलाइन गेम खेलेगा और उस हिसाब से यहाँ कोई आदमी होगा, ये खिलाड़ी खुद मूव्स बदलते रहेगा। तो हाइब्रिड चेस मतलब क्या, एक तरफ बोर्ड है फिजिकल और सामने जो दूसरा खिलाड़ी है वो उसको कंप्यूटर में देख के ऑनलाइन खेल रहा खेल रहा है। खैर चेस की चीज़ें अगर हॉबी है तो इंटरव्यू में कुछ पूछ सके उतना तैयार किया। तो ये था गुरुवार का न्यूज़पेपर।